आज आप लोगों के लिए ऐसी recipe लेकर आई हूँ ना जिसे खाने के लिए कभी कोई मना नहीं करता है। इतनी लाजवाब, इतनी यम्मी बनती है, लेकिन इसे बनाने में ना लोग काफ़ी डरते हैं। लेकिन आपको पता है कि इसे बनाना ना बहुत आसान होता है। तो आज मैं आप लोगों के लिए ना angoori rasmalai की recipe लेकर आई हूँ। एकदम छोटी छोटी सी प्यारी प्यारी सी rasmalai देखने में इतनी अच्छी लग रही है और खाने में तो पूछिए मत, इसका स्वाद लाजवाब है। अच्छा, इसे बनाने में ना लोग बहुत डरते हैं, उनको लगता है कि ये बिगड़ जाएगी, टूट जाएगी, फट जाएगी। आज ना मैं आपको सारे टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी इसे परफेक्ट बनाने के। आप इसे घर में हलवाई से भी अच्छा बनाएंगे। सबसे पहले दूध गर्म करेंगे, तो थोड़ा सा गंज में पानी डाल लेंगे। उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पे टोन दूध लिया है। टोन दूध यानी कि इसमें कोई भी मलाई नहीं है। तो rasmalai बनाने का सबसे पहला सीक्रेट है कि हमें बिना मलाई वाला दूध लेना है। और यहाँ मैंने दो लीटर दूध लिया है। अगर आप टोन दूध नहीं ले रहे हैं, गाय या भैंस का दूध ले रहे हैं, तो आप उसे उबाल के पहले फ्रिज में रख लीजिएगा। उसके बाद उसकी सारी मलाई आप हटा दीजिएगा, उसके बाद ही उसे आप यूज़ करिएगा। देखिए उबाल आ गया है गैस में, गैस को तुरंत बंद कर देंगे। और अब इस दूध को ना दो से तीन मिनट का आप रेस्ट दे दीजिएगा। और इसे हमें छेना बनाना है, तो मैंने यहाँ पे विनेगर ले लिया है। तो एक चौथाई कप के करीब मैंने यहाँ पे विनेगर लिया है। एकदम से नहीं डालेंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा डालेंगे। उसके बाद थोड़ा सा डालने के बाद उसे चम्मच से मिलाएंगे, फिर थोड़ा सा डालेंगे, उसे चम्मच से मिलाएंगे। और आप देखेंगे ना कि थोड़ा थोड़ा करके डालने से ना हमारा दूध धीरे धीरे फटने लगेगा। आप विनेगर की जगह ना नींबू का रस भी ले सकते हैं। और देखिए धीरे धीरे देखिए दूध बिल्कुल फट गया है, छेना अलग हो गया है और इसका पानी अलग हो गया है। बिना देर किए इसे छान लेना है। तो एक छन्नी ले लेंगे, उसके ऊपर डाल लीजिएगा मलमल का कपड़ा और आप इसे छान लीजिएगा। धीरे धीरे सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आज आपको बताऊंगी, तो वीडियो फुल वॉच करिएगा। और देखिए जो हमने छान लिया है और जो पानी निकला है ना, इसे आप फेंकिएगा मत, इसे आप आटा गूंथ सकते हैं। और ये जो छेना है ना, इसे हमें तुरंत ठंडा करना बहुत ज़रूरी है। तो जल्दी से इसमें डाल लीजिएगा ठंडा पानी और हाथ से मिलाते हुए इसको अच्छी तरह से ठंडा कर लीजिएगा, ताकि इसमें जो विनेगर हमने डाला है ना उसका खट्टापन इससे निकल जाए और छेना भी तुरंत ठंडा हो जाए। और बस अब हमें छेने का बिल्कुल अच्छी तरह से पानी निकाल लेना है। तो इस तरह से दबाते हुए कपड़े को हम इसका पानी निकाल लेंगे, लेकिन हाथ से दबाने पर भी ना इसका पानी बहुत अच्छी तरह से नहीं निकलता है। तो या तो आप इसे आधे घंटे के लिए कहीं टंगा के रख दीजिए, या फिर इस तरह से कोई भारी बर्तन आप इसके ऊपर रख दीजिए करीबन दस मिनट के लिए। और देखिए दस मिनट के बाद छेने से बिल्कुल पानी अच्छी तरह से अलग हो गया है। और ये देखिए जैसे हम पनीर बनाते हैं ना, बिल्कुल ऐसी हो गया है। और अब हमें क्या करना है कि इसे हाथ से इस तरह से मैश कर लेना है।
और अब बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसको हमें मलना है। तो हाथ का जो ये वाला भाग है ना, इस तरह से हम इसकी मलाई करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें इसे मलना स्टार्ट करना है और आप टाइमर लगा लीजिए पाँच से छः मिनट का। पाँच से छः मिनट बिल्कुल परफेक्ट होते हैं इसे मलने के लिए। पहले आप लगभग तीन मिनट के लिए आप इसे ऐसे ही मलिएगा। उसके बाद आप क्या करेंगे ना कि इसमें एक चम्मच बिल्कुल बारीक जो सूजी होती है ना, यानी कि सेमोलिना, वो इसमें डाल देंगे। और इसके बाद सूजी के साथ वापस से इसे तीन से चार मिनट तक बिल्कुल अच्छी तरह से मल लेंगे। इसे इतना मलना है कि छेने में बिल्कुल एक भी दाना नहीं रहना चाहिए। छेने को ना बिल्कुल चिकना हो जाना चाहिए। और देखिए छः मिनट करीब करीब मैंने इसे मला है और ये बिल्कुल चिकना हो गया है। अच्छा, सूजी डालने से ना आप बिल्कुल विदाउट फेल रसमलाई बनाएंगे। बिल्कुल भी ये जब हम शुगर सिरप में इसे उबालेंगे ना तो वो बिल्कुल भी नहीं फटेगी। तो आप बिल्कुल छोटे छोटे से गोले बना लीजिएगा। और देखिए बिल्कुल छोटी छोटी सी angoori rasmalai हमारी इस तरह से हम बना लेंगे, छोटे छोटे से गोले। तो आप इसी तरह से सारे बना लीजिएगा। थोड़ा सा छोटा बड़ा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और देखिए आपसे बातों बातों में हमारी जितनी भी angoori rasmalai है ना सब बन के तैयार हो गई और बहुत क्यूट लग रही है। अब बना लेंगे शुगर सिरप। तो मैंने यहाँ पे डेढ़ कप के करीब यानी कि वन एंड हाफ कप चीनी ले ली। तो इसमें ना आप एक लीटर के करीब पानी डाल लीजिएगा। पानी ना अच्छी खासी क्वांटिटी में होना चाहिए, क्योंकि जो हमारे छेना बॉल्स अभी हम इसमें उबालेंगे ना उसको अच्छा फैल के पकने का जगह चाहिए होता है। वो ना अपने साइज़ में भी बड़े हो जाते हैं। तो चीनी घुलने का हमने वेट किया, देखिए चीनी घुल गया है और अब आप उबाल आने का वेट करिएगा। अच्छा खासा जब उबाल आ जाए गैस को बिल्कुल तेज़ रखिएगा। और उसके बाद जितने भी बॉल्स हैं ना हम सारे एक साथ इसमें डाल देंगे, क्योंकि मैंने अच्छा खासा बड़ा बर्तन लिया हुआ है। और अब इस छेना बॉल्स को ना हमें पूरे पंद्रह मिनट तक तेज़ आंच में पकाना है और पंद्रह मिनट तक ना हमें गैस को बिल्कुल कम नहीं करना है। तो पहले पाँच मिनट तक इसे हम उबलने देंगे। उसके बाद इसमें एक चम्मच ठंडा पानी डाल देंगे, क्योंकि हमें ना टेम्परेचर को मेंटेन करना पड़ता है रसमलाई बनाते समय। उसके बाद अगले पाँच मिनट तक हम इसे उबलने देंगे। उसके बाद वापस से इसमें एक चम्मच ठंडा पानी डाल देंगे और दस मिनट के बाद ना आप थोड़ा थोड़ा इसे चम्मच से चला सकते हैं। मिनट इसे हम और उबलने देंगे और देखिए जो प्यारे से बॉल्स हैं ना हमारे एकदम अच्छी तरह से बन के तैयार हो गए हैं। गैस को बंद कर दीजिएगा। उसके बाद ना इसमें एक चम्मच ठंडा पानी डाल दीजिएगा ताकि इसका टेम्परेचर तुरंत ठंडा हो जाए। और ये देखिए ये वाला काम करने में ना मुझे सबसे अच्छा लगता है, कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं ये।
अच्छा, अब ना इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है, तब तक हम अपना रसमलाई का रस बना लेते हैं। तो यहाँ लगभग आधा लीटर के करीब दूध ले लिया है मैंने, इसमें थोड़ा सा डाल देंगे केसर और दो इलायची को मैंने बिल्कुल खलबत्ते में फ्रेश कूट लिया है, वो इसमें हम डाल देंगे। थोड़ा सा मैं कलर ऐड कर रही हूँ और कलर बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहें तो आप इसे स्किप कर दीजिएगा। और इसके बाद थोड़े ड्राई फ्रूट्स मैंने काट के रखे हुए थे, वो भी इसमें हम डाल देंगे।
अच्छा, जो रसमलाई का रस है ना, हमें इसे बहुत गाढ़ा नहीं करना है। तो कम आंच में मैंने करीबन पाँच मिनट के करीब इसे उबाल लिया। उसके बाद चार टेबल स्पून के करीब इसमें चीनी डाल दी है। चीनी डालने के बाद पाँच से सात मिनट मैंने वापस से इसे कम आंच में उबाल लिया। उसके बाद गैस को आप बंद कर दीजिएगा।
चलिए जी, जो हमारी अंगूरी बॉल्स है ना, वो भी बिल्कुल ठंडी हो चुकी है। ये कितनी अच्छी बनी है, इसका टेस्ट ये है कि आप एक बॉल्स को उठाइए, उसका पूरा रस निकाल दीजिए और देखिए कि ये वापस से फूल जाती है। तो जो ये हमारे बॉल्स है ना, बिल्कुल ही परफेक्ट बने हैं, क्योंकि ये वापस से स्पॉन्जी हो जा रहे हैं। और बिल्कुल हाथ से दबाते हुए सारे बॉल्स के रस आप निकाल लीजिएगा। और इसके बाद जो दूध हमने बना के रखा हुआ है ना, वो इसमें हम डाल देंगे। तो बिल्कुल सारे बॉल्स हम इसमें डाल देंगे। एक बार चला लीजिएगा, उसके बाद ना इसे हमें ठंडा करना है, क्योंकि ये ठंडी ठंडी ही खाई जाती है। तो फ्रिज में करीब आप दो से तीन घंटे तो ठंडा आराम से कर लीजिएगा। और देखिए मैंने इसे ठंडा कर लिया है और क्या लाजवाब रसमलाई लग रही है हमारी, और इतनी बढ़िया बनी है फ्रेंड्स ये कि मैं आपको क्या बताऊं। बिल्कुल आप इसे अपने मनपसंद सर्विंग प्लेट में निकाल लीजिएगा। फ्रेंड्स, आपके घर में पार्टी हो या फिर आपको बहुत अच्छा मीठा खाने का मन कर रहा हो तो आप ये बनाइए, क्योंकि इसमें बिल्कुल भी फैट नहीं होता है।
तो फ्रेंड्स, मैंने बहुत आसान तरीका आपको angoori rasmalai बनाने का बताया है। आप इसे बहुत आसानी से घर में बना सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा।